बिहार में जारी सियासी बयानबाजी के बिट राजसभा के स्पाभती हरीवंच नाराइंड सीम बिहार के सीम नितिशकुमा से मिले हैं सुमवा की शाम दोनों की मुलाकात एक अने मार्क में हुई दोनों के बीच लगबग एक घंटे तक सिक्रेट मिटिंग चली सुमवा को ही लेंड फॉर जॉब्स केस में सीवियाई की नई चाशिट में डिप्टी सीम तेजस्वी यादाओ का नाम जुड़ा है ऐसे में नितिच और हरीवन्च की मुलाकात सियासी गलियारों में चर्चा का विशय बनी हुई है दोनों कारलाई से अभी तक इसकी कोई उपचारिक सुझना जारी नहीं की गई है हाला कि उपसवाबती आफिस की तरफ से नियूस अजन्सी को बताया गया है कि यह एक उपचारिक मुलाकात थी जेडियू नेता भी इस पर कुछ भी बोलने से साव इंकार कर रहे है महराश्च में हुई सियासी उलट फेर के इपिट इस मुलाकात के कई सियासी मायने निकाले जा रहे हैं हरीवंश नाराइन को प्रदानमंती नरेन, मोदी और सीम निदिश कुमार दोनों का करीबी माना जाता है इस मुलाकात के बाद सियासी गल्यारों में चाचा है कि हरीवंश मैसेंजर का काम कर सकते हैं जन्त सुराज के नेदर प्रशांत किशोर पहले से यारुप लगाते रहे हैं कि निदिश कुमार हरीवंश के रूप में बीजेबी के बीजेक संभावना छोड़े हुए है इसी के साथ बने रहे राजनामा टीवी पे भन्नेवाद